Hello students, once again you all are welcome in today's class. स्वागत है आप सभी का आज के क्लास में। So let's start today's class. ठीक है, आज का क्लास हम लोग शुरू करते हैं। Hello Navneet, how are you? Very good, hope you all are fine, right? So let's start. ठीक है, तो हम बात किए थे पिछले क्लास में पास्ट परफेक्ट का, इस चीज़ का Past Perfect Tense का, परफेक्ट tense है ना। Past Perfect Tense मैं बताया था कि ये पास्ट का भी पास्ट होता है, ठीक है, तो अकेले का यूज नहीं होता है। अगर दो सेंटेंसेस, दो घटना अगर पास्ट में घटे, ठीक है, तो जो पहले घटा है पास्ट परफेक्ट में होगा, जो बाद में घटा है वो पास्ट इंडेफिनिट में होगा। ठीक है, वेरी गुड। तो हम आगे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का। क्या? Past perfect continuous tense, continuous tense का। What do you mean by past perfect continuous? Past past perfect continuous का, हेलो शालू, हेलो ऋषभ, ठीक है, you all are welcome dear. ठीक है, तो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का मतलब क्या होता है? देखिए, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस तो पास्ट टाइम है, परफेक्ट माने कंप्लीट हो गया, तो इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो होता है subject plus had been plus verb का आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट प्लस सिंस या फॉर प्लस टाइम। ठीक है, तो ये हिसाब इसका चलता है। अच्छा, बाकी इसमें कुछ जानने की जरूरत नहीं है। हैड बीन प्लस वर्ब का आईएनजी इससे पहचान होगा। सिंस फॉर, तो यूज ऑफ सिंस फॉर हम पढ़ चुके हैं। यूज ऑफ सिंस और फॉर का जो यूज है वो हम लोग पढ़ चुके हैं, तो यही इसमें भी आता है। ठीक है ना, तो इससे ज्यादा इसमें जानने का जरूरत नहीं कि एग्जाम्पल सिर्फ हम देख लेते हैं। जैसे एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, it had been, had been raining, raining since Monday. ठीक है, सोमवार से बारिश होती आ रही थी। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ कि अभी बारिश नहीं हो रहा है, बस इतना ही मीनिंग निकलता है ना। ठीक है ना, it had been raining since Monday. तो ये आपका एग्जाम्पल हो गया, बहुत सिंपल है। ठीक है, अब इसमें जो एरर आएगा, चाहे कुछ भी समझने और ना समझने वाली बात होएगी, तो सिंस और फॉर का ही होगा। जैसे I had been, I had been living in Delhi for 1991। तो इसमें क्या होगा, बड़ी सिंपल सी बात है, एक बार आप सॉल्व करके देखो, ठीक है। इसमें क्या होगा, ऋषभ, नवनीत, सालू, है ना, इसमें क्या होगा, 1991 एग्जैक्ट टाइम है तो सिंस का यूज होता है, ये चीज भी हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो यही हिसाब है अपना परफेक्ट tense का, ठीक है। चलिए वेरी गुड, क्लियर है, वेरी गुड। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे future tense का, ठीक है। future tense का, future tense में सबसे पहले हम बात करते हैं future indefinite, future indefinite tense, indefinite tense का। देखिए फ्यूचर इंडेफिनिट का क्या होता है कि इसमें हेल्पिंग वर्ब जो यूज होता है वो होता है शैल या विल। तो वैसे तो बात करने की अगर है तो शैल का यूज आई और वी के साथ होता है और विल का use any other subject, any other subject, किसी दूसरे सब्जेक्ट के साथ इसका यूज होता है विल का, ठीक है। लेकिन एक बात आज के डेट में मॉडर्न grammar कहता है कि किसी के साथ भी किसी का यूज कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, थोड़ा सेंस बदल जाता है। तो क्या सेंस बदलता है मैं उसको लिखवा देता हूं। देखिए, to emphasize an action shall and will and will are interchanged, interchanged with, with their respective subject, ठीक है। किसी एक्शन को एम्फेसाइज करने के लिए शैल और विल का इंटरचेंज हो जाता है किस चीज के साथ, उसके रेस्पेक्टिव सब्जेक्ट के साथ। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें आई शैल हेल्प यू, इसका मतलब हो गया कि नॉर्मल सेंस में मैंने कहा कि आई शैल, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। लेकिन अगर मैं कहूं कि आई विल हेल्प यू तो गलत नहीं होता, सिर्फ मीनिंग चेंज हो जाता है। आई विल हेल्प यू कहने का मतलब हो गया कि मतलब मैं इस बात पे जोर दे रहा हूं कि मैं तुम्हारी मदद जरूर करूंगा, ठीक है ना। तो ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, गलत नहीं होता है। अगर हम बात करें कि ही विल हेल्प यू, तो ही के साथ विल लगेगा, ही विल हेल्प यू, ठीक है। इट मीन्स व्हाट कि वह तुम्हारी मदद करेगा, सिंपल है। लेकिन अगर मैं कहूं कि ही शैल हेल्प यू, ही शैल हेल्प यू, इसका मतलब भी सेम है, ये भी गलत नहीं है। इसका मतलब क्या हो गया ना कि वह तुम्हारी मदद जरूर करेगा। तो यहां पे इंफेसिस है, एम्फेसिस है बस। यहाँ पे भी क्या है, एम्फेसिस है, और गलत नहीं होता है इसके सेंस में, ठीक है ना। किसी के साथ किसी का भी यूज कर लें तो गलत नहीं होता है, ये ध्यान रखना है। तो आप एक बार इसको लिखें, फिर हम आगे बात करेंगे। We'll discuss further when once you write this, ठीक है। चलिए देखिए भाई, आगे बात कर लेते हैं फ्यूचर इंडेफिनिट का स्ट्रक्चर क्या होता है। सिंपल होता है, एक ही स्ट्रक्चर बताऊंगा, बाकी आप सब डिराइव कर लेंगे। इसमें क्या होता है, सब्जेक्ट होता है प्लस विल या शैल होता है, ठीक है ना, प्लस वी वन होता है प्लस ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। तो ये एक्टिव का है, ठीक है, पॉजिटिव सेंटेंस। अगर इंट्रोगेटिव करेंगे तो आप समझते हैं। चलिए बहुत बढ़िया, एग्जाम्पल की बात करें, एग्जाम्पल की बात करें तो I shall help you in this work, in this work, ठीक है, सिंपल है। अब हम बात करते हैं इसका यूज का। तो यूज क्या है, देखिए पहला यूज इतना सिंपल है कि it is used, it is used to express any idea that has to take place in future. भविष्य में कोई any idea, any work, idea चाहे वर्क लिखिएगा, ठीक है ना, जो होना है क्या फ्यूचर में होना है, ठीक है। दूसरा बात इसी में आता है, sentences having, sentences having, having these adverbs, these adverbs generally remain in, remain in future indefinite, future indefinite. तो ऐसे कौन से एडवर्ब हैं जो जनरली फ्यूचर इंडेफिनिट में होते हैं? देखिए जैसे tomorrow, the next day, next month, ठीक है, नेक्स्ट ईयर।
ETC. Shortly, एक और लिख लीजिएगा, shortly, S H O R T L Y, shortly, ठीक है, ETC। जैसे एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो पहला सेंटेंस देखिए, अगर हम कहें कि ही हैज कम हेयर, तो ये सेंटेंस में देखिए he has come here, sentence बिल्कुल सही है, लेकिन अगर मैं कह दूं कि he has come here tomorrow, तो जैसे ही टुमारो लग गया तो ये, अब ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। यहां पे कहना होगा he will come here, he will come here, ठीक है। उसी तरीके से तीसरा क्वेश्चन है, they dash the work, option है will do the work, B have done the work, C both A and B, A and B. क्या होगा इसमें, ए होगा कि बी होगा सी? ये क्वेश्चन करके दिखाइए। क्वेश्चन नंबर चार है, they dash the work tomorrow, A will do the work, B have done the work, C both A and B. क्या होगा? ये क्वेश्चन नंबर तीन और क्वेश्चन नंबर चार करके दिखाइए। सभी स्टूडेंट्स से रिक्वेस्ट है, please do this question and comment. Navneet, Shalu, Rishabh, students, seeksaa three का ए, फोर का बी, शालू शिक्षा थ्री का बी, फोर का बी, नवनीत थ्री का बी, थ्री का बी, फोर का बी। गलत है, सबका गलत है, किसी का सही नहीं है। अभी तो समझाया यार, इतना समझाने के बाद देखो मैं क्या समझाया, इसको थोड़ा सा मिटा लेना, आपने थोड़ा तो लिखा होगा।
मैं क्या समझाया उसको समझो। मैं ये कह रहा हूं कि दो तरह का सेंटेंस होता है tense के आधार पर, ठीक है। एक होता है ओपन सेंटेंस। क्या होता है? ओपन सेंटेंस। ओपन कहने का मतलब इसमें प्रोबेबिलिटी ओपन है, खुला है, किसी भी tense में रह सकता है। जैसे देखिए क्वेश्चन नंबर वन, अगर हम बात करें कि ही इज कमिंग हेयर, तो ये भी ठीक है, ध्यान से समझें। अगर हम बात करें कि ही हैज कम हेयर, तो ये भी ठीक है। अगर हम बात करें कि ही केम हेयर, तो बोलो ये भी ठीक है। ध्यान से समझो, तीनों सेंटेंस सही है। तो ऐसे सेंटेंस को हम बोलते हैं ओपन सेंटेंस। यहां पे कुछ भी पॉसिबल है। अगर हम बात करें कि he will come here, he will come here, तो बेटा ये भी ठीक है। बात समझ में आ रहा है? बोलो हाँ या ना, यस और नो स्टूडेंट्स? यस और यस, वेरी गुड। तो अगर मैं आपको इस सेंटेंस में कह दूं पांचवा नंबर में कि he dash, he dash here tomorrow, इसका मतलब क्या हुआ? टुमारो लगने से मैंने अभी क्या समझाया कि sentences हैविंग दीज एडवर्ब्स, तो जिस सेंटेंस में ये एडवर्ब्स जो मैंने नीचे लिखा है लगा रहे तो जनरली वो सेंटेंस फ्यूचर इंडेफिनिट में होता है। तो फ्यूचर इंडेफिनिट में होने का स्ट्रक्चर लिखवाया था कि क्या कंडीशन है। कंडीशन क्या है फ्यूचर इंडेफिनिट में होने का? फ्यूचर इंडेफिनिट में होने का कंडीशन है कि सब्जेक्ट प्लस विल या शैल लगेगा, प्लस वी वन लगेगा, प्लस ऑब्जेक्ट लगेगा। यही तो फ्यूचर में होने का कंडीशन है। बात समझ में आया कि नहीं समझ में आया? शालू समझ में आया? वेरी गुड, है ना। तो अब मैं आपसे पूछता हूं कि क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या होगा? ही डैश डैश हेयर टुमारो क्या होगा? ऊपर वाले में से चार ऑप्शन अगर दे देगा तो चारों में से कौन वाला इसमें फिट करेगा क्वेश्चन नंबर फाइव में? बताना एक बार, क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या फिट करेगा? ये वाला ठीक होगा कि ये वाला ठीक होगा कि ये वाला कि ये वाला? चारों में से वन टू थ्री फोर में से कौन वाला क्वेश्चन का ये वर्ब इसमें फिट करेगा बताना। हाँ, विल कम शालो, बहुत बढ़िया। क्यों? यहां पे टुमारो लग गया तो यहां क्या होगा? विल कम हो जाएगा। बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट शालू, एक्सीलेंट एक्सीलेंट। समझ में आया बात सभी स्टूडेंट्स, यस और नो?
बेटा ठीक इसी प्रकार से ये लिख रखा है क्या आपने? Have you all written और not? If not just write it as soon as possible, ठीक है, फिर हम आगे बात करेंगे। डन ना? Okay seeksaa, then please write it, ठीक है, एज सुन एज पॉसिबल। चलिए देखें, उसी तरीके से अगर एक सेंटेंस और मैं दे दूं, क्वेश्चन नंबर 6, ही डैश हेयर यस्टरडे, ये पढ़ा चुका है, ये मैं पढ़ा चुका हूं ना। अब बताओ इसमें क्या होगा? Which of these questions, which of these verbs will fit in this sentence? एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, यहां से लेके यहां तक आपके ऑप्शन है। इसमें क्या होगा? आप देखो, देखो बेटा, ये सारे ओपन सेंटेंस थे, ठीक है ना, ये ओपन नहीं है, ये दोनों क्लोज्ड हैं। क्या है? क्लोज्ड। क्यों क्लोज्ड हैं? क्योंकि टुमारो इसको बांध दिया है, ठीक है ना, होता नहीं है। अब मान के चलो लड़के हैं, ठीक है, जब तक कुंवारे हैं तब तक ठीक है, अगर शादी हो जाता तो लड़कियों मतलब अपनी पत्नी के इसमें बंध जाते हैं, नहीं, ठीक है ना। तो वही बात यहाँ भी है, ये सेंटेंसेस ओपन है तो किसी फॉर्मेट में रह सकते हैं, लेकिन जब इनका मैरिज होता है, शादी हो जाए, तो फिर ये बंध गए हैं, वैसे ही है, ठीक है ना। गेटिंग माय पॉइंट? बंधन में पड़ गए कि नहीं पड़ गए? वेरी गुड, हाँ बहुत बढ़िया, समझदार हैं, ठीक है। तो इसमें क्या लगेगा? वेरी गुड, क्या हो जाएगा? क्योंकि यस्टरडे आ गया, there is an adverb yesterday, so you have to use V two only here, so came will be the correct answer. फिर सेवन देखो, अगर मैं कहूं ही डैश हेयर जस्ट नाउ, अब क्या लगेगा इसमें? <laughs> बहुत बढ़िया, अब क्या लगेगा इसमें बताना। देखो ये इसके चक्कर में पड़ गया, तो ये इसके चक्कर में पड़ेगा तो ये कैसा रहती है, किस फॉर्मेट में रहती? सबका अलग अलग क्राइटेरिया, ठीक है ना। नहीं नहीं शालो गलत पढ़ा रखा है मैंने, जस्ट नाउ प्रेजेंट परफेक्ट का है, प्रेजेंट परफेक्ट का है, बट इज कमिंग भी गलत। प्रेजेंट परफेक्ट में इसमें कौन है? हैज कम है ना, सबका गलत, पढ़े नहीं है आप लोग।
तो कुल मिलाकर के ये बातें समझ में आई, समझ में आई अभी सबको यहां तक, सेवन तक? यस और no? Have you understood till here? Yes और नो? यस और नो बच्चे? वेरी गुड, वेरी गुड। तो वापस मैं चलता हूं इस क्वेश्चन पे। Question number three, they dash the work. अब ये आप सोचो, ये ओपन सेंटेंस है, अब बताओ इसमें क्या होगा? क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर अब क्या होगा बोलो? क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर क्या होगा इसमें अब बताओ, ए बी या सी? क्वेश्चन नंबर तीन, हाँ बहुत बढ़िया शालू, एक्सीलेंट। अब समझ में आ गया? तब से गलत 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 किए जा रहे थे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, समझ में आ गया, मैं समझ गया, आपको समझ में, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। लेकिन अब क्वेश्चन नंबर चार बताना, उस समय ये भी गलत था आपका। क्वेश्चन नंबर चार बताना अब क्या होगा? क्वेश्चन नंबर चार बताना क्या होगा? क्वेश्चन नंबर फोर, बहुत बढ़िया शालू, एक्सीलेंट, बहुत बढ़िया नवनीत, बहुत बढ़िया, वेरी गुड seeksaa, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? Will do, A is the correct answer. आपने उस समय बी बताया था सभी ने, है ना? तो मुझे उम्मीद है ये चीजें आपको समझ में आ गई, ठीक है। तो ये वाला जरूर से जरूर लिखो, ये वाला एग्जाम्पल लिखो, हंड्रेड परसेंट लिखो, ठीक है, बिना इसके लिखे आगे नहीं बढ़ेंगे। तो ये आपको समझ में आ गया, मैं समझ गया, ठीक है। चलिए एक बात और समझना है आपको कि एक बात और आपको क्या समझना है उसको भी देख लो। देखो जो भी sentences फ्यूचर इंडेफिनिट में होते हैं, these can be, these can be written in present continuous, present continuous, दोनों में गलती नहीं होगा। मतलब ये हुआ कि अगर हम कहें I shall go to Delhi, I shall go to Delhi tomorrow, समझ पा रहे हैं? I shall go to Delhi tomorrow, अगर हम ये कहते हैं तो अगर इसको मैं प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में लिख दूं कि I am going to Delhi tomorrow, तो दोनों सही है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, गलत नहीं होता है। तो फ्यूचर इंडेफिनिट के सेंटेंसेस को प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस के सेंटेंस से रिप्लेस किया जा सकता है। समझ में आई ये बात? ये लिख लेना, future indefinite sentences can be replaced with present continuous sentence, या ये जो लिखा है ये लिख लेना, this can be written in present continuous. चलिए लेट्स मूव फॉरवर्ड, आगे बढ़ते हैं। अगला है अपना फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस tense. क्या है? फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस tense. इसमें क्या होता है सो समझिए। देखिए वैसे मॉडर्न grammar के हिसाब से ये tenses पढ़ाए नहीं जाते हैं, ठीक है ना, लेकिन चूंकि मैंने आपको बताया था कि आपको बहुत कुछ, बहुत ज्ञान दे दूंगा, इसमें इतना दे दूंगा कि आप हमेशा आगे रहेंगे, तो मैं आपको सिर्फ समझा दे रहा हूं कि ये होता क्या है। वैसे मॉडर्न grammar के हिसाब से फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस नहीं एग्जिस्ट करता, ठीक है, ठीक है ना। एसी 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 बंद कर दिए क्या? तो इसका होता है जो subject plus shall will, shall will plus be plus verb का आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट। जैसे इसका पैसिव भी नहीं बनता है, I shall be, shall be waiting for you at the station, at the station, है ना। मान के चलो आप पिकनिक पे जा रहे हो, आपका कोई फ्रेंड छूट गया है या छूट गई है, ठीक है, तो आप क्या बोलते हो उसको कि चलो कोई नहीं, आप जल्दी से आ जाओ, मैं आपका स्टेशन पे इंतजार करता रहूंगा, ठीक है ना। तो इस सेंस में हम बोलते हैं वी विल बी। अब ठीक है, अब मान के चलो कि हम लोग कल के बारे में सोच रहे हैं, आज है, एक हफ्ता बाद हम लोग का छुट्टी होएगा, स्कूल समर वेकेशन आएगा, ठीक है, या कुछ भी आएगा, एक वीक का छुट्टी मिलेगा, तो हम लोग सोच रहे हैं कि अच्छा आज मतलब सात दिन बाद आज ही के समय अभी हम लोग क्लास में बैठे, लेकिन अभी क्या कर रहे हैं, क्रिकेट खेल रहे होंगे, तो कह सकते हैं we will be, we will be या we shall be playing cricket, playing cricket at this time, at this time tomorrow. कल इस समय हम लोग क्रिकेट खेल रहे होंगे, ठीक है ना। तो इस तरीके से सेंटेंसेस बनते हैं, जबरदस्ती के बनते हैं, मॉडर्न grammar इसका इजाजत नहीं देता है। तो इससे, इसमें हम इतना से ज़्यादा जानने का जरूरत भी नहीं है, बताएंगे भी नहीं, ठीक है। तो अगला जो हम बात करेंगे वो होगा अपना जो काम की बात है, वहां मैं समझा देता हूं डिटेल में, ठीक है ना। अगला जो बात रहेगा वो रहेगा फ्यूचर परफेक्ट का, फ्यूचर परफेक्ट tense का, ठीक है ना। फ्यूचर परफेक्ट का मतलब क्या होता है, जो ऐसा बोध कराए ना कि फ्यूचर में कोई काम कंप्लीट हो जाएगा, क्या हो जाएगा? Some action, action will be completed in future time, ठीक है ना। कोई काम जब फ्यूचर में कंप्लीट हो जाएगा वैसे एक्शंस के लिए हम फ्यूचर परफेक्ट tense का यूज करते हैं, ठीक है। जैसे इसका स्ट्रक्चर की बात करें तो क्या होगा, subject plus shall will plus have plus verb का थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। परफेक्ट कहने का मतलब ही होता है हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। ये फ्यूचर वाला बात हो गया, तो यहाँ फ्यूचर, ये परफेक्ट हो गया, फ्यूचर परफेक्ट हो गया, ठीक है ना। तो एग्जाम्पल हो गया, I will have, have written this letter by tomorrow, ठीक है ना। मतलब कल तक मैं लेटर लिख चुका होऊँगा, ठीक है ना। इसका मतलब ये हो गया I will have written this letter by tomorrow, कल तक मैं लेटर लिख चुका होऊँगा, ठीक है। तो इससे ज्यादा इसमें भी जानना नहीं है, इसका यूज जनरली ना के बराबर होता है, ठीक है। Very good seeksaa, I shall be buying toys, excellent, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो these are some examples future perfect tense का और ये फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस का। Please write it, then we will move to the next point. Future perfect continuous का चर्चा हम नहीं करते हैं, ठीक है। तो इतना याद रखेंगे हम। अब मिसलेनियस tense के ऊपर बढ़ेंगे, ठीक है ना। अब सब सारे tense जितना हम पढ़े उनको एक साथ कैसे यूज करते हैं, एक tense को दूसरे tense से कैसे मिक्स करते हैं, अब, अब हम उसकी चर्चा करेंगे, ठीक है। तो आप जल्दी से इसको लिखो, फिर हम आगे बात करेंगे। देखिए, देखिए सम इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स, हम tense के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स की चर्चा कर रहे हैं। जैसे पहला कॉन्सेप्ट क्या होता है, पहला कॉन्सेप्ट क्या होता है सो समझिए।
If he will come here I shall help him, help him, I shall help him. ठीक है, क्या है कि if he will come here I shall help him. तो ये एक कॉन्सेप्ट है। इसमें क्या है सो समझना है अपने को कि सेंटेंस जो होता है ना, यहां समझते हैं हम, सेंटेंस जो होता है, ठीक है, उसको हम दो भाग में बांटे हैं, ऐसे समझिए। सबसे पहले आपको सेंटेंस समझना है। सेंटेंस के बारे में हम बात कर चुके हैं। फिर होता है क्लॉज। क्या होता है? क्लॉज। तो क्लॉज क्या होता है? Part of sentence, part of sentence having its own subject and verb, subject and verb. ठीक है, दूसरा होता है इट मे और may not, may not give complete sense, complete sense. तो जी ये जो क्लॉज की अगर हम बात करें तो ये दो प्रकार का होता है। एक होता है मेन क्लॉज। क्या होता है? Main clause, we call it principal clause also. और second one is subordinate clause, subordinate clause. ठीक है, main clause and subordinate clause. ठीक है, सबऑर्डिनेट क्लॉज। तो main clause it can be also ordinate clause भी बोल सकते हैं, प्रिंसिपल क्लॉज भी इसको बोल सकते हैं। क्या? प्रिंसिपल क्लॉज। ठीक है, गॉट इट। तो सबसे पहले हम टॉपिक को थोड़ा डेविएट किए क्योंकि यहां पे बातें आनी है। एक क्लॉज ये है सेंटेंस में, दूसरा क्लॉज ये है, क्लॉजेस का चर्चा होने लग रहा है। ठीक है, very good seeksaa. If you have studied this topic then it's fine. ठीक है, तो ये सेंटेंस गलत लिखा हुआ है। ठीक है, this sentence has been written in wrong way. तो यही चीज मैं डिस्कस करना चाहता हूं आपसे कि क्या है कि ये जो सबसे पहले सेंटेंस, तो सेंटेंस के बारे में आप जानते हैं, group of words having complete sense is called sentence. उसके बाद आता है क्लॉज। तो क्लॉज क्या होता है? Part of sentence having its own subject and verb. Sentence का वह भाग जिसका अपना सब्जेक्ट और अपना वर्ब होता है उसको क्लॉज बोलते हैं। ठीक है, अगला है इट मे और may not give complete sense. ये कंप्लीट सेंस दे भी सकता है, नहीं भी दे सकता है। तो इस आधार पे सेंटेंस क्लॉज के दो भाग हो गए, मेन क्लॉज और सबऑर्डिनेट क्लॉज। ठीक है, तो मेन क्लॉज क्या होता है? जो कंप्लीट सेंस दे। सबऑर्डिनेट क्लॉज क्या होता है? जो दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट रहती है, या इसको डिपेंडेंट क्लॉज भी बोलते हैं। ठीक है, बात समझ में आया? अब इसमें क्या होता है सो समझना है। एक बार इतना लिख लो, फिर मैं थोड़ा सा एक और बताऊंगा। जैसे सबऑर्डिनेट क्लॉज का कुछ पहचान होता है, सबऑर्डिनेट क्लॉज का सबऑर्डिनेट क्लॉज के बारे में हम चर्चा करेंगे, ठीक है। Sentences having subordinating netting conjunction conjunctions before them before them. Subordinate clause क्या होता है? जो दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होता है। लेकिन मैं एक यहाँ पे ट्रिक दे रहा हूं कि sentences having subordinating conjunctions before them, ठीक है। तो सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन क्या होता है? सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस क्या होता है, इसकी बात कर लेंगे। सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस देखिए, जैसे इफ हो गया, एज सून एज हो गया, एज सून एज हो गया, एज इफ हो गया, अनटिल, अनलेस, ठीक है, आफ्टर, बिफोर, ठीक है, वाइल, व्हेन, ईटीसी। ये सारे जो कंजंक्शंस हैं सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन कहलाए, ठीक है। और अगर इनका प्रयोग जिस सेंटेंस के पहले हुआ हो वो उसको हम सबऑर्डिनेट क्लॉज कह लेंगे, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर मैं आपसे कहूं कि इस दोनों सेंटेंस में कौन वाला मेन क्लॉज है और कौन वाला सबऑर्डिनेट क्लॉज है, तो आप बोलोगे कि इसके पहले इफ लगा है इसलिए कौन सा क्लॉज है, सबऑर्डिनेट क्लॉज है, सबऑर्डिनेट। और ये वाला कौन सा क्लॉज बच गया, अपने आप मेन क्लॉज बच गया। तो ये पहचानना सीख गए, यस और नो, सिंपल सा बात है। इतना लिखने, इतना कहानी के बाद सिंपल सा तरीका था पहचान करने का। ये पहचानना सीख गए, यस और no? Navneet very good, very good, seeksaa बहुत बढ़िया। तो अब अपना कॉन्सेप्ट क्या कहता है? कॉन्सेप्ट नंबर वन कहता है कि देखिए अगर दो सेंटेंस फ्यूचर का जुड़े, फ्यूचर सेंटेंस जुड़े तो मेन क्लॉज रहेगा, मेन क्लॉज रहेगा फ्यूचर इंडेफिनिट, फ्यूचर इंडेफिनिट, और सबऑर्डिनेट क्लॉज रहेगा, सबऑर्डिनेट क्लॉज जो रहेगा वो रहेगा प्रेजेंट इंडेफिनिट में, प्रेजेंट इंडेफिनिट। बस सिंपल सा बात है, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट कहता है, कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि अगर फ्यूचर का दो सेंटेंस जुड़े तो मेन क्लॉज रहेगा फ्यूचर इंडेफिनिट, सबऑर्डिनेट क्लॉज रहेगा प्रेजेंट इंडेफिनिट। अब इस हिसाब से इसमें एरर कुछ है या नहीं, क्या गलती है इसमें बताना। बहुत बढ़िया शालू, शिक्षा नवनीत। अब इस हिसाब से जो मैं समझाया अभी तक उसके अकॉर्डिंग इसमें एरर क्या है?
अरे ये सबऑर्डिनेट क्लॉज है ना, तो सबऑर्डिनेट क्लॉज कौन से tense में रहेगा? ये मेन क्लॉज है तो मेन क्लॉज तो फ्यूचर इंडेफिनिट में रहता, तो ये तो ठीक है। सबऑर्डिनेट क्लॉज कौन से tense में? तो present indefinite, तो इसको present indefinite में चेंज करो ना, will come है तो सही है कि गलत है बताओ ना जल्दी से, क्या हो जाएगा? इफ ही कम्स here हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी चर्चा हम अगले क्लास में करेंगे। इसको एक बार यहाँ से यहाँ तक लिख लो आप सब, यहाँ से लिखना शुरू करो, ठीक है। फिर इसको लिखो, यहाँ तक लिखें, फिर इसको लिखें, ठीक है। उसके बाद फिर ये वाला पॉइंट लिखें, ये कॉन्सेप्ट लास्ट में लिखेंगे, ठीक है। आप आराम से लिखो इसको, फिर इसकी चर्चा हम नेक्स्ट क्लास में स्टार्ट करेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा हो गया, ओवरलोड हो जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं आप सभी से अगले क्लास में। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, टेक केयर, आप सभी को बाय बाय।